So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. ICAR technician T one का जो एग्जाम है उसके लिए सोशल साइंस का पहला मॉक टेस्ट मैंने आपको प्रोवाइड किया था। ये है मॉक टेस्ट नंबर टू। पहला आपने नहीं देखा तो चैनल पे चेक कर लेना, आपको मिल जाएगा। इसके अलावा लूसेंट जीके का एक हज़ार क्वेश्चंस का पीडीएफ आपको प्रोवाइड करूँगा और वो एक हज़ार क्वेश्चंस भी आपको करवा दूंगा। अगर वो आप एक हज़ार क्वेश्चंस कर लेते हो तो मान लो कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन आपके पूरे पेपर में दिखेंगे, क्योंकि सोशल साइंस, साइंस और जीके इन तीनों सेक्शन में उस पीडीएफ से कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन आएंगे। वो पीडीएफ आपको कैसे और कब मिलेगी डिस्क्रिप्शन पे चेक करो, टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा। चलिए जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूँ एग्जाम रिलेवेंट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, आर्थिक विकास के लिए कौन सा पैरामीटर है? सो देखिए आर्थिक विकास के लिए जो पैरामीटर है वो है प्रतिपूंजी मौद्रिक। ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो है, चूना पत्थर किस उद्योग द्वारा उपयोग किया जाने वाला एक कच्चा माल है? सो राइट आंसर इसका हो जाएगा सीमेंट, है ना। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका right answer. Third number question है, भारतीय संविधान में किस मौलिक अधिकार में दुकानें, स्नान घाट, होटल आदि की समान पहुंच शामिल है? सो राइट आंसर इसका हो जाएगा भारतीय संविधान में किस मौलिक अधिकार में, वो है समानता का अधिकार, है ना। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका वो राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले ICAR technician के लिए जो दो हज़ार बाईस में एग्जाम है इसके लिए परीक्षा पे टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी गई है। पहला जो मॉक टेस्ट है वो फ्री में है, आप इसको लगा के चेक कर सकते हो। बिल्कुल फुल लेंथ मॉक टेस्ट है, जिस तरीके का आपका एग्जाम होगा सौ क्वेश्चन का, बिल्कुल वही हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिलेगा। इसके बाद जैसे पहला मॉक टेस्ट है इसको एक लाख लोगों ने लगाया, तो इसके बाद आपको रैंक भी दिखाई जाएगी कि इन एक लाख लोगों में आपकी रैंक क्या है। तो अभी से आपको पता चल जाएगा कि आप कितना स्कोर कर रहे हो, किस सेक्शन में कितना स्कोर कर पा रहे हो, है ना। सो आगे के जो टेस्ट हैं वो लॉक मिलेंगे, तो अनलॉक करने के लिए दो सौ निन्यानवे पे करने को बोलेगा। तो ये कोड आपको दिख रहा है INDIANV50, सो ये कोड डाल देना, सीधा पचास परसेंट का आपको डिस्काउंट मिलेगा। दो सौ निन्यानवे की जो टेस्ट सीरीज है आपको सिर्फ एक सौ उनचास रुपये मिल जाएंगी। सो परीक्षा app की लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, क्लिक करो, Download करो परीक्षा app, नंबर डाल के रजिस्टर करना। इसके बाद आपको सिलेक्ट करने को आएगा कि आप किस कैटेगरी से हो, आप एसएससी से हो, बैंक से हो, रेलवे से हो, डिफेंस से हो। तो आपको जो सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करना है एसएससी। एसएससी कैटेगरी सेलेक्ट करके जब अंदर जाओगे तो ICAR के लिए टेक, ICAR technician की जो टेस्ट सीरीज है वो आपको दिख जाएंगी। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, कितने दिनों तक नमक सत्याग्रह के महात्मा गांधी के स्वयं सेवक चले? सो ये चले थे चौबीस दिनों तक, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, किस रेशे को कृत्रिम रेशम भी कहा जाता है?
सो रेयान को, जो रेयान रेशा है इसको कृत्रिम रेशा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, लिचेन दोनों में से किसके बीच एक संबंध है? लिचेन। सो जो लिचेन है ये शैवाल और कवक के बीच एक संबंध है। सो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका वो राइट आंसर हो जाएगा। Next question, seventh number question है, करो या मरो भारत के स्वतंत्रता संग्राम में कौन से आंदोलनों से जुड़ा है? सो ये जुड़ा है आपका भारत छोड़ो आंदोलन से। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। एट्थ नंबर क्वेश्चन, गेंडों के लिए प्रसिद्ध कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान राज्य में है, किस राज्य में है गेंडों के लिए प्रसिद्ध जो कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है? <coughs> तो ये है आपका असम में, है ना, असम में। Option number C right answer. Ninth number है, ध्वनि की इकाई पूछा गया कि ध्वनि की इकाई क्या होती है। सो ऑलमोस्ट सभी को पता होगा, ध्वनि, ध्वनि या कहें शोर की इकाई, है ना, तो वो डेसिबल होती है, डेसिबल में मापा जाता है। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, tenth number question है, भारत के राष्ट्रपति बनने के लिए आवश्यक जो न्यूनतम आयु है वो क्या है? कम से कम आयु कितनी चाहिए भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए? सो भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है वो 35 वर्ष चाहिए। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। एलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, एनीमोमीटर एक उपकरण है जिसका उपयोग मापने के लिए किया जाता है। एनीमोमीटर एक उपकरण है जिसका उपयोग क्या मापने के लिए किया जाता है? सो एनो-, एनीमो जो मीटर है इससे हवा की गति मापते हैं ना, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन, दांतों को सफ़ेद बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला जो केमिकल है, जो रसायन है, वो कौन सा है? सो दांतों को सफ़ेद बनाने के लिए जो, अ, रसायन, जो केमिकल यूज़ किया जाता है वो है आपका टाइटेनियम और डाइऑक्साइड। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है थर्टीन्थ नंबर, गोबर गैस का जो मुख्य घटक है वो कौन सा है? गोबर गैस का जो मुख्य घटक है वो है मीथेन। ऑप्शन नंबर जो ए है right answer. Fourteenth number question, शरीर रचना विज्ञान की शाखा है जो व्यवहार करती है। राइट आंसर इसका हो जाएगा जानवर और पौधों की संरचना, option number A. Fifteenth number question है, गोल्डीलॉक्स जोन निम्नलिखित में से किसके साथ जुड़ा हुआ है?
सो ये जुड़ा है उस क्षेत्र से, वह क्षेत्र जो जीवन जीने के लिए सटीक क्षेत्र में है। ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, sixteenth number question, gas thermometer एक तरल थर्मामीटर की तुलना में अधिक संवेदनशील होता है क्योंकि एक गैस क्योंकि एक जो गैस होती है वो आपकी एक तरल से अधिक फैलती है, है ना। Gas B number. Gas thermometer एक तरल थर्मोमीटर की तुलना में अधिक संवेदनशील होता है क्योंकि जो गैस होती है वो तरल से अधिक फैलती है। सेवनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, डेजर्ट फॉक्स के रूप में किसे माना जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा जनरल रोमेल को, option number C. Eighteenth number question, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतर क्या हो सकता है? सो देखिए, संसद के दो सत्रों के बीच जो अधिकतम अंतर हो सकता है वो छः महीने का हो सकता है। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका वो राइट आंसर हो जाएगा। नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? वर्नाकुलर जो प्रेस एक्ट है ये पारित किया गया था 1878 में, 1878 में, option number A. Twenty number question है, भारत ने अपना पहला उपन्यास पुरस्कार किस क्षेत्र में प्राप्त किया? सो ये किया था साहित्य के क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर जो ए है इसका right answer. Twenty one number question है, निम्नलिखित में से किस शहर में national bureau of plant genetic resource N B P G R, इसको कहते हैं national bureau of plant genetic resource स्थित है? सो ये जो स्थित है ये आपका न्यू दिल्ली में है। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो एन बी पी जी आर है, national bureau of plant genetic resource, ये आपका नई दिल्ली में है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से कौन सा सम्मेलन के दिल और आत्मा के रूप में वर्णित है? सो वो मौलिक अधिकार है संवैध संवैधानिक उपचार का अधिकार। ऑप्शन नंबर जो डी है इसका right answer. Twenty third number question है, दुनिया के इतिहास में सबसे बड़ा तेल फैलाव कहाँ हुआ?
सो दुनिया के इतिहास में सबसे बड़ा तेल फैला हुआ था वो हुआ था आ, फारस की खाड़ी में। सो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, एट मई को क्या मनाया जाता है? सो, प्रत्येक वर्ष आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन तो आपका फिक्स है, डे से पूछा जाएगा, वो जीके में पूछा जा सकता है या फिर सोशल साइंस में पूछा जा सकता है, तो डे तो आपका एक पूछा ही पूछा जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है आपका इस सेट का, माई अनफॉरगे अनफॉरगेटेबल मेमोरीज, ये जो आत्मकथा है ये किसकी आत्मकथा है? माई अनफॉरगेटेबल मेमोरीज, ये जो आत्मकथा है गाइस ये है ममता बनर्जी की। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। सो ये थे आज के इस वीडियो के 25 क्वेश्चन। ये आपका था mock test number two social science का। बताइए कि 25 में से आपके कितने सही निकले? 15 आउट ऑफ 25, 16 आउट ऑफ 25, 20 आउट ऑफ 25, जितने भी सही मिले इस तरीके से कमेंट करिएगा। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम का चैनल का लिंक है वो ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें पता चलेंगी। इसके अलावा परीक्षा ऐप डाउनलोड करो, जो मैंने आपको कोड दिया है। एसएससी वाले सेक्शन पे जाना, वहाँ पे ICAR के लिए जो टेस्ट सीरीज है मिल जाएंगी। तो INDIANV50 ये कोड डाल देना, आपको सीधा पचास परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और जो मॉक टेस्ट है वो लगा डालो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय गाइस।